तो इसके पिछले लेक्चर में हम लोगों ने देखा था कि किस प्रकार हम लोग जो है वो किसी भी नंबर सिस्टम में, जैसे कुछ नंबर्स कंसेक्यूटिव नंबर्स के बाद होते हैं, ठीक है, उनका प्रोडक्ट या फिर सम अगर दिया हुआ रहता है, ठीक है, और वो कंसेक्यूटिव नंबर अगर हम लोग को पता नहीं होता है तो हम लोग QUADRATIC EQUATION का यूज़ करके उस पूरे word problem को, उसका जो इक्वेशन है उसको हम लोग क्वाड्रेटिक फॉर्म में चेंज करके और वहाँ से हम लोग नंबर्स को निकाल लेते थे। वो आपका जो था वो आपका टाइप वन था, QUADRATIC EQUATION का टाइप वन था, ठीक है। आज हम लोग जो देखेंगे वो आपका क्वेश्चन है QUADRATIC EQUATION का टाइप टू, ठीक है, यानी कि किस प्रकार जो है हम लोग किसी भी QUADRATIC EQUATION को सॉल्व करके किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया या फिर आप कह सकते हो उसके साइड्स निकाल सकते हैं, ठीक है। तो मैं कुछ एग्जाम्पल आज आप लोगों के बीच सॉल्व करूंगा, एक दो एग्जाम्पल, जिससे आप लोगों का ट्रायंगल वाला कॉन्सेप्ट जो है वो क्या हो जाए, क्लियर हो जाए, ठीक है। तो हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो मैं लिया हूँ वो ये है कि the side of a triangle, right angle triangle containing the right angle are four centimetre and two x minus one centimetre, ठीक है। यानी कि एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, वो राइट एंगल बना रहा है कहाँ पे, जहाँ उसका साइड लाई कर रहा है, पहला साइड है आपका फोर एक्स और दूसरा साइड है two x minus one centimetre, ठीक है। इन दोनों के बीच में आपका राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है। बोल रहा है if the area of a triangle is thirty centimetre square, ठीक है, इसको हम लोग ट्रायंगल का फॉर्म ले लेते हैं। बोल रहा है इसका टोटल एरिया जो है, इसका नाम भी ले लो ए बी सी, है ना, इस पूरे ट्रायंगल का जो एरिया है वो कितना है, थर्टी सेंटीमीटर है, ठीक है, थर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, और ये राइट एंगल ट्रायंगल है। तो हम लोग यहाँ से देख सकते हैं कि हम लोग इसको कैसे सबसे पहले जो है, अ, QUADRATIC EQUATION के फॉर्म में लेकर के आएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जो जो गिवन है वो मैं लिख लेता हूँ। एरिया आपका दे दिया है four centi, अ, थर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर, और आप कह सकते हो कि इसका परपेंडिकुलर जो है वो फोर एक्स सेंटीमीटर स्क्वायर है, और इसका बेस जो है वो है two x minus one centimetre, sorry square नहीं है, सेंटीमीटर है वो, और हाइपोटेनस जो है वो इसका हम लोग ए सी ले लेते हैं, ठीक है। फोर एक्स इसको आप ए बी भी बोल सकते हो और इसको आप बी सी भी बोल सकते हो, ठीक है। नाउ हम लोग जानते हैं कि एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला होता है, एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला होता है half into base into height, ठीक है। तो हाफ मल्टीप्लाई बेस, बेस क्या है आपका टू एक्स माइनस वन, है ना, और हाइट आपका कितना दिया हुआ है फोर एक्स, ठीक है। और area of triangle A B C की वैल्यू दी हुई है कितना, थर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर, है ना। तो यहाँ से आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आपको दे देगा सिक्सटी सेंटीमीटर स्क्वायर और ये आपका हो जाएगा एट एक्स स्क्वायर और ये आपका हो जाएगा माइनस फोर एक्स, ठीक है। अगर आप इसको एल एच एस में ले आओ सारे को तो ये हो जाएगा minus eight x square plus four x plus sixty centimetre equals to. अब अगर हम लोग यहाँ में से अगर कॉमन लेते हैं एट को, अगर हम लोग माइनस एट को कॉमन ले लेते हैं, ठीक है, तो सॉरी माइनस फोर को कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ हम लोग के पास बचेगा टू एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स और माइनस फिफ्टीन, ठीक है, पंद्रह चौसठ, ठीक है, इक्वल्स टू क्या हो जाएगा ज़ीरो। तो अब ये माइनस फोर इसके जीरो में गया तो आपका ज़ीरो ही हो जाएगा, तो एक QUADRATIC EQUATION बन गया two x square minus x minus fifteen equals to zero, ठीक है। फिफ्टीन को टू से मल्टीप्लाई करो तो थर्टी है ना। अब हम लोग को ऐसा नंबर लेना है जो मल्टीप्लाई करने पे तो थर्टी आ जाए, ठीक है, और आपका प्लस करने पे माइनस करने पे वन आ जाए, ठीक है। तो थर्टी किस किसके टेबल में आता है, तो आप ले सकते हो फिफ्टीन टू जा थर्टी, लेकिन वन तो आएगा नहीं, है ना। फाइव सिक्स जा थर्टी और फाइव सिक्स में से फाइव गया तो वन, ठीक है। तो हम लोग ले सकते हैं फाइव एक्स और सिक्स एक्स, तो minus six x plus five x minus fifteen equals to क्या हो जाएगा ज़ीरो। अब इन दोनों में कॉमन क्या है, तो टू एक्स कॉमन है, तो क्या बचेगा, एक्स बचेगा, माइनस में थ्री बचेगा, ठीक है ना। टू एक्स हम लोगों ने यहाँ से ले लिया तो थ्री ही बचेगा, और प्लस इन दोनों में से फाइव को कॉमन ले लो तो क्या बचेगा, एक्स बचेगा यहाँ पे और minus three equals to zero, है ना। तो बाहर बाहर जो है उसको एक बार, तो टू एक्स प्लस फाइव और अंदर अंदर जो है उसको एक बार, तो x minus three equals to zero. <clears throat> तो यहाँ से आपका दो एक्स का वैल्यू निकलेगा, क्या क्या निकलेगा, एक तो निकलेगा आपका x is equals to minus five by में टू, और एक एक्स निकलेगा आपका पॉजिटिव थ्री, ठीक है। आप सॉल्व करके देख सकते हो। अब जो है हम लोग क्या करेंगे, हम लोग को साइड निकालना है, तो आई थिंक सो कि ये आपने लिख लिया होगा, मैं इसको इरेज कर रहा हूँ, ठीक है। अब हम लोग अगर x का पॉजिटिव वैल्यू ले, अच्छा नेगेटिव क्यों नहीं लेंगे, नेगेटिव इसलिए नहीं लेंगे क्योंकि किसी कोई भी साइड का लेंथ जो है वो नेगेटिव नहीं आ सकता है, किसी भी चीज़ की मैग्नीट्यूड जो है वो नेगेटिव नहीं आ सकती है, ठीक है। तो x का वैल्यू अगर हम लोग थ्री लेंगे तो अगर हम लोग पुट करेंगे तो ए बी का वैल्यू आपका हो जाएगा four into three, that is twelve centimetre, है ना। और अगर बी सी निकालेंगे हम लोग तो वो हम लोग को क्या दे देगा, टू इंटू थ्री माइनस में वन, है ना। एक्स का जगह थ्री पुट कर दिया, टू थ्री या सिक्स में या तो फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। अब हम लोग को ए सी भी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे क्या क्वेश्चन पूछ रहा था, calculate the length of its side, यानी कि A B B C, A B B C और ए सी तीनों निकालना था। तो अब हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे नाइन्टी डिग्री बना रहा है, यानी ये आपका क्या हो गया, हाइपोटेनस हो गया, है ना।
ये हाइपोटेनस हो गया, ये आपका बेस हो गया और ये आपका परपेंडिकुलर हो गया। पाइथागोरस थ्योरम है ना, बाय अप्लाइंग पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। हम लोग अगर अप्लाई करेंगे तो क्या पाएंगे, A C square equals to A B square plus B C square. Now what we get, A B square, that means A B is equals to 12, यानी 12 square plus B C square, that means 5 square, 12 square 144, 5 square 25, 169, A C square is equals to 169, ठीक है। A C square equals to 169, that means A C is equals to under root 169, positive negative दोनों, रूट अगर जाता है तो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों वैल्यू देता है, तो ये हम लोग को देगा 13, है ना। तो ए सी का वैल्यू क्या हो गया, 13, ठीक है। तो आप नाउ आप कह सकते हो कि ए बी जो है वो आपका निकल करके आया 12 सेंटीमीटर, बी सी जो है वो आपका निकल करके आया 5 सेंटीमीटर और ए सी आपका निकल करके आ गया 13 सेंटीमीटर, ठीक है। तो इस तरीके से आप किसी भी ट्रायंगल वाला क्वेश्चन जो है वो पाइथागोरस थ्योरम लगा करके और साथ-साथ में जो है आपका, अ, QUADRATIC EQUATION का यूज़ करके आप जो है ट्रायंगल के क्वेश्चन को भी बहुत ही इजीली सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अभी हम लोग एक दो एग्जाम्पल और देखेंगे, उसके बाद हम लोग को जो है वो क्लियर होगा, ठीक है। तो प्यारे बच्चों हम लोग एक नेक्स्ट क्वेश्चन और देखते हैं, है ना। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि the sides of a right angle triangle are x minus one centimetre, three x centimetre and three x plus one centimetre. Find the value of x, the length of its side and its area. बोल रहा है एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसका जो साइड्स है वो क्या क्या है आपका, x minus one, three x और थ्री एक्स प्लस वन, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि राइट एंगल ट्रायंगल का बात हो रहा है, इसका मतलब हाइपोटेनस, बेस और परपेंडिकुलर की बात चलेगी, ठीक है। तो जो भी साइड्स आपका दिया हुआ रहेगा x के फॉर्म में, ठीक है, उसको आपको देखना है कि जो सबसे बड़ा एग्जिस्ट है, तो ये x माइनस वन है, यानी x में से कुछ घट रहा है, ये आपका थ्री एक्स है, यानी कि थ्री एक्स में से कुछ मल्टीप्लाई हो रहा है, और ये थ्री एक्स प्लस वन है, यानी इन तीनों में से सबसे बड़ा अगर आप देखोगे तो वो आपका थ्री एक्स प्लस वन है, है ना। और जो सबसे बड़ा होता है वही आपका क्या हो जाता है, हाइपोटेनस हो जाता है, ठीक है। अब इन दोनों में से किसी को भी आप क्या ले लो, बेस ले लो और परपेंडिकुलर ले लो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो हमको सबसे पहले x का वैल्यू निकालना है, तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे कि यहाँ पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे, ठीक है।
थोड़ा सा लिख लेना है गिवन क्या क्या है भाई, तो ए सी आपका है three x plus one, A B जो है वो आपका है एक्स माइनस वन और बी सी जो है वो है आपका थ्री एक्स, ठीक है। तो फिर लिखना है एक line by applying Pythagoras theorem, है ना, इन ट्रायंगल ए बी सी, लिख ही देता हूँ मैं, by applying Pythagoras theorem in triangle A B C at right angle at B, ठीक है, इतना लिख दिए। अब अप्लाई करो तो पाइथागोरस थ्योरम हम लोग को क्या कहता है, कहता है कि भाई जो हाइपोटेनस का स्क्वायर है वो आपका परपेंडिकुलर के स्क्वायर प्लस बेस के स्क्वायर के इक्वल हो जाता है, ठीक है। अब अगर आप अप्लाई करोगे तो आप देख रहे हो कि ए सी आपका क्या है, थ्री एक्स प्लस वन है तो इसका होल स्क्वायर, और ए बी क्या है तो एक्स माइनस वन है तो इसका होल स्क्वायर, और बी सी आपका क्या है थ्री एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो ए प्लस बी के होल स्क्वायर में टूटेगा, तो ये है आपका एक ए स्क्वायर यानी थ्री एक्स का square plus two A B यानी two into three x into one plus B square यानी वन का स्क्वायर, है ना। ये किसके इक्वल हो जाएगा, x square minus two A B यानी टू एक्स और प्लस वन का square plus nine x square, ठीक है। अब अगर आप इसको फर्दर सॉल्व करो तो थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा, नाइन एक्स स्क्वायर, है ना, और प्लस थ्री टू जा six x plus one equals to ये हो जाएगा आपका नाइन, और ये आपका देखो इधर x square minus two x plus one plus nine x square, nine x square और नाइन एक्स स्क्वायर आपका L H S R H S दोनों में क्या हो जाएगा, कट आउट हो जाएगा, ठीक है। अब जो है आप क्या करो कि इन दोनों को उठा के आप दिस साइड ले आओ या इन सबको इस साइड ले आओ, ठीक है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उससे। तो चलिए हम लोग इधर ज़ीरो कर देते हैं और ये आपका इधर है x square minus two x plus one, इधर से प्लस वन इधर गया तो माइनस वन और इधर से प्लस सिक्स गया तो माइनस सिक्स एक्स, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा क्या, x square minus eight x और प्लस माइनस इधर कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। अगर आप इसको सिंपल वे में लिखो तो क्या लिख सकते हो, eight x square, x square minus eight x is equal to zero, ठीक है। अब तो इसको जो है आपको बहुत ही आसान हो गया इसको सॉल्व करना, क्यों, क्योंकि दोनों में x कॉमन है तो x को कॉमन निकाल दो, क्या बचेगा x minus eight equals to zero, तो x की वैल्यू एक जीरो आ जाएगी और एक पॉजिटिव एट आ जाएगा, ठीक है। तो जीरो तो होगा नहीं क्योंकि किसी का लेंथ जो है वो ज़ीरो नहीं हो सकता है, तो क्या होगा, एट होगा। अब अगर हम लोग यहाँ से ए बी, ए सी और बी सी का वैल्यू निकालें, मतलब लेंथ ऑफ इस साइड आ जाएगा आपका, ठीक है। एक्स का वैल्यू तो एट आ गया, तो ये क्या हो जाएगा थ्री into eight plus one है ना, तो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और वन, ये आ गया ट्वेंटी फाइव। ए बी आपका हो जाएगा एट माइनस वन मतलब सेवन, और ये हो जाएगा eight into three into eight मतलब ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो यानी कि आप लोग का साइड जो निकला, ए सी निकला आपका ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर है ना, और चूँकि ये सब सारा सेंटीमीटर में आपका गिवन है इसलिए साइड आपके सेंटीमीटर में ही होंगे, ठीक है। तो ए सी आपका निकला ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, ए बी आपका निकला सेवन सेंटीमीटर और बी सी निकला आपका ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर, ठीक है। अब हम लोग को क्या निकालना है, इसका एरिया निकालना है, ठीक है। तो एरिया निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, सिंपली जो है वो half into base into height लगा देंगे। क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल का जो एरिया निकालने का सबसे बेस्ट फार्मूला है वो आपका हाफ इंटू बेस हाइट है। वैसे ट्रायंगल का तो बहुत सारा फार्मूला होता है, आप हीरोन्स फार्मूला से भी निकाल सकते हो, ठीक है, लेकिन हम लोग half into base into height ही लगाएंगे। तो area of triangle we know that half into base into height. What we get after putting the value of B and H, here B is 24 and H is, that means height is what, AB, that is 7. What we will get, 12 into 7, 84 centimeter square. Now area of triangle equals to 84 7 centimeter square, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप लोग कोई भी क्वेश्चन को बहुत ही इजी वे में सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से मैं ट्रायंगल का दो एग्जांपल लिया। अब मैं एक आध क्वेश्चन जो है वो रेक्टेंगल का लेता हूँ, ठीक है। तो जिससे आप लोगों को ये जो एरिया वाला जितना भी क्वेश्चन है, जैसे ट्रायंगल का हो गया या रेक्टेंगल का हो गया, वो आपका I think so कि आपका वो क्लियर हो गया, ठीक है। और अगर क्लियर नहीं होता है तो मैं बार बार आप लोग से कहता हूँ कि बिना हिचकिचाहट के आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करो कहाँ पे क्लियर नहीं हुआ, ठीक है। अगर नहीं हुआ, अगर कोई नया क्वेश्चन है जो आपको समझने में दिक्कत आ रही हो तो वो क्वेश्चन आप मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब दूंगा। मेरे कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट करो, ग्रुप में मैसेज करो, या कमेंट बॉक्स में भेजो, या चैट बॉक्स में भेजो। बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं, वो आप पे डिपेंड करता है कि आप पूछना चाह रहे हो कि नहीं, ठीक है। अच्छा, मैं एक बात तो अगर मैं आप लोगों के सामने होता तो मैं बहुत सारी बातें आप लोगों की क्लियर करता, लेकिन मजबूरी है कि मैं आपसे मिल नहीं पा रहा हूँ और मैं बहुत जल्दी ही आप लोग से लाइव मिलना चाह रहा हूँ, ठीक है। और लाइव में आऊँगा नेक्स्ट वीक में, आप लोग रेडी रहना। मैं आप लोग को बतलाना ये चाह रहा हूँ कि ये CLASS 10TH को अगर आप लोगों ने हल्के में लिया, ठीक है, तो ये आप लोगों को बहुत परेशान करेगा। इसलिए चूँकि CLASS 10TH का रिजल्ट जो है वो सब कुछ डिसाइड करता है। CLASS 10TH का स्कोर आपका आप कह सकते हो कि आपका फ्यूचर डिसाइड करता है, ठीक है। तो छोटी-छोटी गलतियाँ आपको जो है वो मुश्किलात में डाल सकती है, इसलिए आप लोग खूब मेहनत करो, खूब अच्छे से पढ़ाई करो। दिक्कत आती है तो कंसर्न टीचर से आप पूछो, ठीक है, और हिचकिचाहट मत करो, ठीक है। वीडियोस देखने में मुझे लगता है कि आप लोगों को परेशानी हो रही होगी, आदत नहीं है, लेकिन फिर भी आदत डाल लो, चूँकि ये कब तक चलेगा इसका कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। तो आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्यारे बच्चों, ये जो मैं क्वेश्चन लिया हूँ ये भी एक बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है, लेकिन चूंकि आप लोगों के सिलेबस में है और कंसेप्ट से आप लोग को जुड़ना बहुत ज़रूरी है। अगर कंसेप्ट से नहीं जुड़ेंगे तो टाइप्स ऑफ क्वेश्चन जो होते हैं वो आपके क्लियर नहीं हो पाएंगे। तो पहला क्वेश्चन मैं आप लोग को नंबर सिस्टम से बतलाया था कि नंबर सिस्टम का क्वेश्चन जो है वो QUADRATIC EQUATION से आप कैसे सॉल्व कर सकते हो। सेकंड क्वेश्चन में आप लोग को बतलाया कि ट्रायंगल वाला क्वेश्चन, जैसे राइट एंगल ट्रायंगल है तो वहाँ पे आप QUADRATIC EQUATION लगा करके कैसे सॉल्व कर सकते हो। और थर्ड क्वेश्चन जो है मैं आप लोग को बतलाने जा रहा हूँ वो रेक्टेंगल से जुड़ा हुआ है, ठीक है। अच्छा, मैं आप लोग को बतला दूँ कि यहाँ रेक्टेंगल है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि क्वेश्चन आपको रेक्टेंगल से ही पूछे जाएंगे, ठीक है, वो स्क्वायर का भी क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन पढ़ते हैं हमेशा की तरह कि क्वेश्चन बोल क्या रहा है कि the perimeter of a rectangle is 104 metre, ठीक है, यानी कि एक रेक्टेंगल है जिसका पेरीमीटर कितना है 104 मीटर है, ठीक है, एंड इट्स एरिया है 640 मीटर स्क्वायर, और उसी रेक्टेंगल का एरिया आपका कितना दिया हुआ है 640 मीटर स्क्वायर। तो आपको क्या निकालना है, find the length and the breadth. तो आपको जो है वो लेंथ और ब्रेथ निकाल के देना है, ठीक है। तो चलिए, चलिए प्यारा सा हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, एक रेक्टेंगल बना लेते हैं, ठीक है। एक प्यारा सा रेक्टेंगल, नाम दे दो इसका ए बी सी डी, ठीक है। अब क्या है इसका दिया हुआ क्या है, सबसे पहला काम जो है वो सब क्वेश्चन में गिवन, गिवन लिखने से आपका सब कुछ क्लियर हो जाता है। पेरीमीटर कितना है भाई, तो ये है आपका 104 मीटर, ठीक है, और एरिया ये कितना है 640 मीटर का स्क्वायर, ठीक है। नाउ हम लोग को पता है कि रेक्टेंगल का जो फॉर्मूला होता है पेरीमीटर का, perimeter of a rectangle equals to क्या होता है, टू इंटू एल प्लस में बी, ठीक है, two into L plus B. तो ये आपका दिया हुआ है कितना, 104 मीटर। तो यहाँ से आप क्या करोगे, एल प्लस बी निकाल लो, कितना हो जाएगा 104 बाई में 2, ये आपका 52 मीटर के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो एल प्लस बी आपका आया 52 और एरिया दिया हुआ है यानी कि एल इंटू बी आपका दिया हुआ है 640 मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे आप दिक्कत की बात क्या है कि एल और बी दो वेरिएबल हो गए, यहाँ भी एल और बी दो वेरिएबल हो गए। तब अगर दो वेरिएबल का केस हो जाए तो वो तो QUADRATIC EQUATION में आएगा नहीं, क्योंकि QUADRATIC EQUATION वन वेरिएबल को फॉलो करता है। तब आप उस केस में क्या करोगे, तब आपको उस केस में करना कुछ नहीं है, आपको दूसरा वाला को भी जो है वो वन वेरी मतलब ऐसा सेट करना है कि वो आपका वन वेरिएबल में आ जाए। देखिए कैसे करते हैं हम लोग, है ना। अगर यहाँ हम लोग लेंथ को एक्स मान लेते हैं, let the length be x, अगर लेंथ को हम लोग एक्स मान लेते हैं, चूंकि लेंथ तो हम लोग को पता नहीं है, तो x plus b equals to क्या हो जाएगा, 52 मीटर। तो अगर यहाँ से सिंपली हम लोग बी निकाले तो क्या निकाल सकते हैं, 52 माइनस एक्स, ठीक है, बी आपका क्या हो गया, 52 माइनस एक्स मीटर, है ना। और एल को हम लोगों ने क्या माना है, एक्स माना है। तो अब अगर हम लोग पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स इंटू बी की जगह क्या लिख सकते हैं, 52 minus x equals to 640, ठीक है। अब अगर इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो क्या पाएंगे, ये हो जाएगा आपका 52x minus x square equals to 640, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, सारे चीज़ को एल एच एस में ले आते हैं, तो ये हो जाएगा minus x square plus fifty two x minus six hundred forty equals to zero, ठीक है। इन तीनों में से माइनस को आप कॉमन ले लो, तो माइनस को कॉमन लेंगे तो हम लोग के पास क्या बचेगा, एक्स स्क्वायर, या पॉजिटिव है तो यहाँ नेगेटिव हो जाएगा, fifty two x plus six hundred forty equals to zero. अब ये QUADRATIC EQUATION के फॉर्म में आ गया। अब यहाँ से आप जो है वो इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ आप कुछ भी लगा सकते हो, यहाँ पे आपका जोड़ने घटाने पे 52 आना चाहिए और मल्टीप्लाई करने पे 640 आना चाहिए, ठीक है। तो आप लोग क्या क्या ले सकते हो, 32 इंटू ट्वेंटी ले सकते हो, 0 0 64, ठीक है। देखो 640 आ गया, यानी कि 32 में 20 को आप माइन मल्टीप्लाई करोगे तो आपका 640 आ जाएगा, ठीक है। सीधी सीधी बात है, 32 इंटू टू सिक्सटी फोर, ये 64 के इक्वल आ जाएगा, और 32 में से 20 गया तो आपका 32 और 20 मिला के 52 हो जाएंगे, है ना। तो इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। अब ये माइनस इसके जीरो में चला गया तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो इक्वेशन हमारा क्या है, इक्वेशन है x square minus fifty two x plus six hundred forty equals to zero. अब यहाँ से अगर आप जीरोज निकालोगे, मतलब एक्स की वैल्यूज निकालोगे, तो आप फैक्टराइज मेथड से निकाल सकते हो। एक्स स्क्वायर 52 है ना, तो 32 और 20 और दोनों नेगेटिव में लेंगे हम लोग, thirty two x minus twenty x plus six hundred forty, है ना, ये जीरो का इक्वल हो जाएगा आपका। तो इन दोनों में कॉमन क्या है भाई, तो x कॉमन है, तो आपका हो गया x माइनस थर्टी टू। इन दोनों में कॉमन क्या है, तो माइनस ट्वेंटी कॉमन है, है ना, तो x minus thirty two equals to zero. तो एक जीरो आ जाएगा x माइनस ट्वेंटी और दूसरा जीरो आ जाएगा x minus thirty two equals to zero, है ना। तो x का दो वैल्यू यहाँ से निकलेगा आपका, क्या क्या निकलेगा, एक ट्वेंटी निकलेगा और दूसरा थर्टी टू निकलेगा, ठीक है। तो दोनों वैल्यू आपका जो है एग्जिस्ट करेगा, या तो आप ट्वेंटी ले लो या थर्टी टू ले लो, ठीक है। तो लेंथ और ब्रेथ हम लोग को निकालने के लिए बोल रहा था, है ना, तो हम लोग बहुत ही ईजिली जो है लेंथ और ब्रेथ निकाल सकते हैं, है ना। यहाँ से जो है आप पुट करो, L into B is equals to क्या था, सिक्स हंड्रेड फोर्टी मीटर स्क्वायर। तो L की वैल्यू हम लोग ले लेते हैं, यानी x लिया था L के जगह पे, तो L के वैल्यू हम लोग लेते हैं पहले ट्वेंटी, तो हमारा ब्रेथ क्या निकलेगा, तो सिक्स हंड्रेड फोर्टी, तो B equals to six forty upon twenty, zero zero cut गया, थर्टी टू, है ना। तो अगर हम लोग L लेंगे क्या ट्वेंटी, तो B हमारा कितना आ जाएगा थर्टी टू, है ना। उसी तरीके से अगर आप L ले लोगे थर्टी टू, तो B आपका कितना आ जाएगा, ट्वेंटी आ जाएगा, है ना, मीटर में। सारा कुछ आपका किस में रहेगा, मीटर में रहेगा। तो इस तरीके से जो है रेक्टेंगल का क्वेश्चन भी जो है बहुत ईजिली सॉल्व किया जा सकता है QUADRATIC EQUATION का लगा करके, है ना। तो ये जो एरिया वाले क्वेश्चन थे, चाहे वो ट्रायंगल से हो चाहे वो रेक्टेंगल से हो, वो आपका बन जाना चाहिए, है ना। और अगर नहीं बनता है तो मैं बार-बार बोल रहा हूँ, मुझसे कंसल्ट करो, मैं फिर से एक आध क्वेश्चन करवा दूंगा। इसके बाद हम लोग चलेंगे टाइप फोर की तरफ।